बच्चों, शुभ दिवस। आज हम पहले पाठ का आठवां प्रश्न करेंगे, जिसमें दिया है समान अर्थ वाले शब्द। सबसे पहले समान अर्थ की परिभाषा जान लेना ज़रूरी है। जिस शब्द का अर्थ समान हो, उसे समानार्थी शब्द कहते हैं। समान अर्थ देने वाले शब्द कहते हैं। एक ही वस्तु के अलग अलग नाम होते हैं, उसे समानार्थी शब्द कहते हैं। समानार्थी शब्द को पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं, जिसमें पर्याय का अर्थ होता है समान तथा वाची का अर्थ होता है बोले जाने वाले, अर्थात समान बोले जाने वाले शब्द, जिन्हें हम पर्यायवाची शब्द कह सकते हैं। आठवें प्रश्न में निम्नलिखित शब्दों के समान अर्थ वाले दो दो शब्द लिखिए। इसमें पहला शब्द आया है गगन। गगन को हम नभ, आकाश, अंबर, व्योम, अनंत, आसमान, अंतरिक्ष, शून्य, अर्श इत्यादि कह सकते हैं। इन सब के अर्थ एक समान हैं। और जो पुस्तक में लिखा हुआ है नभ और आकाश, वो भी हम लिख सकते हैं। दूसरा है जल। जल के समान अर्थ हैं अंबु, उदक, जीवन, नीर, पय, सलिल, पानी, वारी। इसके अतिरिक्त जो पुस्तक में लिखे गए हैं नीर और पानी, हम वह भी लिख सकते हैं। तीसरा है तरु। तरु को हम वृक्ष, द्रुम, पादप, विटप, पेड़ कह सकते हैं। ये समान अर्थ वाले शब्द हैं तरु के। चौथा है अरमान। आकांक्षा, कामना, चाह, मनोरथ, वांछा, लालसा, आरज़ू। अगला शब्द है किरण। किरण के समान अर्थ वाले शब्द हैं ज्योति, प्रभा, रश्मि, दीप्ति इत्यादि। अगला शब्द है विघ्न। अड़चन, बाधा, रुकावट। इससे अगला है गंगा, अलकनंदा, देवसरी, देसाई, सुरसरी, या जो पुस्तक में लिखे गए हैं वो भी हम लिख सकते हैं। भागीरथी, मंदाकिनी, देवनदी, जाह्नवी इत्यादि। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों को कोष्ठक में दिए गए शब्दों के विलोम शब्द द्वारा पूरा कीजिए। सबसे पहले विलोम की परिभाषा जान लेना जरूरी है। किसी शब्द का विपरीत या उल्टा अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। जैसे होता है एक से अनेक, सफल का असफल, दिन का रात। अब देखते हैं पुस्तक में जो दिया है। पहला वाक्य है, मीरा को कक्षा में प्रथम पुरस्कार मिला। प्रथम आने पर पुरस्कार मिला। इसमें पुरस्कार जो हमने लिखा है, वह दंड का विपरीत शब्द है, विलोम शब्द है। दंड होता है सजा देना और पुरस्कार होता है इनाम देना। नेक्स्ट है, हमें पीठ पीछे किसी की डैश नहीं करनी चाहिए। इसमें सामने शब्द दिया है स्तुति। स्तुति होता है प्रशंसा करना और इसका विपरीत शब्द बनेगा निंदा, बुराई करना। तीसरा वाक्य है, हमें सदा समय का डैश करना चाहिए। शब्द इसमें दिया गया दुरुपयोग, जिसका हमने विलोम शब्द लिखना है, विपरीत शब्द लिखना है, उल्टा अर्थ देने वाला शब्द लिखना है। दुरुपयोग होता है बुरा प्रयोग, अच्छा प्रयोग नहीं कहते इसे, और सदुपयोग होता है अच्छा उपयोग। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, हमें सदा समय का सदुपयोग करना चाहिए। अगला वाक्य है, चाचा जी की तरक्की का समाचार सुनकर घर में डैश की लहर दौड़ गई। अब शब्द दिया है विषाद। विषाद का अर्थ है अभिलाषा न पूरी होने पर मन में दुख रहना, और इसका विपरीत शब्द बनेगा हर्ष, प्रसन्नता, खुशी। तो वाक्य बनेगा, चाचा जी की तरक्की का समाचार सुनकर घर में हर्ष की लहर दौड़ आई। बच्चों, आपने ये दोनों प्रश्न अपनी अभ्यास सागर के पुस्तक में लिखने हैं और दोहराने हैं। धन्यवाद।